गर्भावस्था के दौरान आखिरी समय में जब आपकी बॉडी प्रसव के लिए तैयार हो रही होती है तो कुछ लक्षण जिससे आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि आपके cervix यानी बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो चुका है। तो चलिए जानते हैं वो कौन-कौन से लक्षण हैं। सबसे पहला लक्षण है शिशु का नीचे की ओर आ जाना। जब आपको लगे शिशु पेट के काफ़ी नीचे की तरफ आ गया है, आपको अपने पेट का ऊपरी हिस्सा खाली और हल्का महसूस हो, पेट के निचले हिस्से में लगातार दबाव महसूस हो, शिशु का नीचे की तरफ चले जाने से उसके वजन का दबाव निचले हिस्से में पड़ने से वजाइना पर बहुत दबाव महसूस होने के साथ दर्द भी हो, आपको ऐसा लगे कि बच्चा आपकी दोनों टांगों के बीच आ चुका है और इस दौरान आपको ऐसा लगे कि जब आप चलेंगी तो बच्चा नीचे की ओर गिर जाएगा, तो ऐसा महसूस होने का यही मतलब होता है कि शिशु के दबाव से cervix यानी बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो चुका है। वाइट डिस्चार्ज में बदलाव दिखना। अगर आपको प्राइवेट पार्ट से निकलने वाले वाइट डिस्चार्ज में बदलाव नजर आने लगे, अगर आपको पहले के मुकाबले अधिक वाइट डिस्चार्ज होने लगे और ये वाइट डिस्चार्ज पहले के मुकाबले ज़्यादा गाढ़ा नज़र आए या फिर सफ़ेद चिपचिपे बलगम की तरह हो और उसमें ब्लड की धारियाँ दिखे और ब्लड के मिलने से इसका रंग गुलाबी भी हो सकता है, इस तरह के डिस्चार्ज को म्यूकस प्लग कहा जाता है, जो कि प्रेगनेंसी के आखिरी समय में बच्चेदानी से मुलायम होकर बाहर की ओर निकलने लगता है। और इस तरह के डिस्चार्ज हो रहे हैं तो समझिए आपके बच्चेदानी का मुंह ओपन होना शुरू हो चुका है। पेट के निचले हिस्से में दर्द। बच्चेदानी का मुंह धीरे धीरे खुलने लगता है तो पेट के निचले हिस्से में दबाव और दर्द होने लगता है। इस दौरान होने वाला दर्द पीठ के निचले हिस्से से शुरू होकर पेट के निचले हिस्से तक फैलने लगता है। फ्रेंड्स, वैसे तो प्रेगनेंसी के तीसरे तिमाही से ही फॉल्स लेबर पेन होने शुरू हो जाते हैं, लेकिन नकली और असली लेबर पेन में यही फ़र्क होता है कि जो नकली लेबर पेन होते हैं उनकी टाइमिंग बहुत कम होती है, यानी कि उनकी जो टाइमिंग होती है वो 30 सेकेंड से लेकर 2 मिनट तक रहती है। और इस तरह के दर्द के दौरान पेट कड़क हो जाते हैं और जैसे ही आप अपने पोजीशन बदलते हैं तो ये दर्द कम हो जाते हैं। लेकिन जो असली लेबर पेन होते हैं, जो डिलीवरी के समय असली लेबर पेन शुरू होता है, इसकी टाइमिंग ज़्यादा होती है। इस दौरान होने वाले कॉन्ट्रैक्शन या संकुचन दर्दनाक और लगातार होते हैं और ये दर्द समय के साथ बढ़ता जाता है और ये दर्द पोजीशन बदलने पर भी कम नहीं होता है। तो इसका मतलब ये है कि आपके cervix का मुंह ओपन होना शुरू हो गया है। पानी का रिसाव होना। प्रेगनेंसी के आखिरी समय में वाटर ब्रेक होता है और ये पानी रिसाव के साथ बाहर आता है और ये बिल्कुल पानी की तरह दिखता है, इसमें किसी भी तरह की कोई भी स्मेल नहीं होती है। प्रेगनेंसी के आखिरी समय में पानी की थैली कभी भी फट सकती है। अगर आपको कभी भी पानी का रिसाव महसूस हो या फिर बिना रुके पेशाब की तरह पानी निकलने लगता है तो आप समझ जाएं कि आपकी पानी की थैली फट गई है और ये एक इमरजेंसी कंडीशन है। तुरंत ही डॉक्टर के पास जाएं। डॉक्टर के पास आप जाती हैं तो वो फिंगर टेस्ट करके देखते हैं कि आपके बच्चेदानी का मुंह कितना खुला है, आपकी डिलीवरी में अभी कितना समय बाकी है, तो तुरंत ही डॉक्टर के पास जाएं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।